तो आज मैं आपको ब्तांगी नंता का ये नं की अम बनाने के लिए अंडा से कैसे अधा मिनाने के फार करें निकाल कर दरी हूं आप पहले अंड्डू को म YES कर देंटी आहरे This किया करें अंडा को मिक्स कर दे रहे न हूं है यहां देखें मिरा देखें अंडा मिक्स दाल दे रहे हूं किया ओद या नत्त जालत रहे हैं अब यहां डारें थोरा सा लाल मिर्शी पाडर यहां पर थोरा समय डार दें गरम मसाला सारे मसलुप को अच्छे से मिक्स कर दे रहें तो चलिए फ्रेंस इसको बनाने के लिए चलते हैं केस के तरफ तो यहां देखे फ्रेंस में ओपन का पेन में बनाओंगी तो आगे से बठा रखी थी तो मेरा गरम हो चुका है तो आप में डाल देती हूं इसमें ओइल तो आइल को अच्छे से गरम होने देती हूं तो यहां देखे फ्रेंस मेरा ओइल अच्छे से गरम हो चुका है तो आप में क्या करें हूं यह डाल दे रहे हूं मेरा अंडा का घोल तो फ्रेंश इसमें बनाने से क्या होगा? कि एक अलंग श्टाइल हो जाएगा अलंग एक श्टाइल हो जाएगा और एक अलंग तरीके का हो जाता है नस्ता तो आप कभी भी कोई घर पर गेश्टाए तो बना के खिला सकती है ये यास ता, तो यहां देखिए, अब मैं क्या करूंगी, कि इसको ढखके और छोर देती हूँ, एक मिन इडें perfectly, तो यहां ढखके एक मिनट के लिए छोर देघाए हुँ, तो यह देखिए फिसी, में एक मिन इडेंば 1 बाद मेरा नीचे से हो गया है, तो मैं इसको पलट दे रही हूँ तो ये देखिए कितना अच्छे से पग गया है नीचे से और अच्छा कलर भी आया है तो मैं सारा अंड़ा को ऐसे ही पलट ले रही हूँ तो इस सैट से भी मैं क्या करूँगी अच्छे से एक मिनट ढख के पका लेती हूँ तो ये देखिए फिरेंस मेरा एक मिनट हो गया है तो मैं इसको भी पलट देती हूँ तो ये देखिए दोनों सैट से अच्छे से पग गया है तो मैं इसको निकाल ले रही हूँ तो ये देखिए कितना सुन्दर कलर आया है इसका और मेरा जो बाकी का है मैं ऐसे बाकी वाला को भी बना ले रही हूँ तो आप मैं क्या करूंगी फ्रेंस कि इसको भी मैं ढखके एक मीनट पकाने देती हूँ तो ये लीजे फ्रेंस मेरा बन क्यांडा का रेस्पी रेडी है और आपको सामके समय कोई भी आए तो ये नास्ता बना के खिला सकती है बच्चो को या बरो सबको ये बहुत पसंद परता है और इसका थोड़ा से भी चेंज हो जाता है और मेरी रेस्पी कैसी लगी वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें